जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों का ABHYAS SERIES के अंदर। तो ABHYAS SERIES में हमने लास्ट क्लास में स्टार्ट कर दिया था ALGEBRA को, तो आज ALGEBRA को ही हम आगे डिस्कस करेंगे और थोड़ा सा समय मिला तो हम ALGEBRA को आज कंप्लीट कर देंगे। ठीक है, 20 क्वेश्चंस के अराउंड करवाने का मेरा आज थोड़ा सा मूड है, तो थोड़ा सा फास्ट चलेंगे और आसान आसान प्रश्न है आज सारे के सारे, कुछ एक थोड़े से मिलेंगे आपको कि जिनमें आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। ये टैगलाइन आपको कहाँ छापनी है, कमेंट बॉक्स में चिपका देना, जिससे पता लग जाएगा किसने कमेंट किया है। ठीक है, 72 वाली ABHYAS SERIES है, ALGEBRA टॉपिक चल रहा है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, what will you get when you subtract. इसको सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है भैया, किसमें से करना है, फ्रॉम द सम ऑफ इसका और इसका सम करना है। तो सबसे पहले इनको साथ में लिखते हैं, एक्स वाले को एक्स वाले के नीचे लिखो, वाई वाले को वाई वाले के नीचे लिख दो, और यहां आ जाएगा माइनस का फोर एक्स प्लस का nine y minus eleven z. अब इनको क्या करना है, ऐड करना है। ऐड करेंगे तो वन माइनस फोर को ऐड किया तो आएगा माइनस का थ्री एक्स। यहां पे करेंगे तो देखो नाइन में से थ्री गया तो ये आ जाएगा सिक्स वाई, और इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा नाइन जेड, है ना। टू में से इलेवन जाएगा तो नाइन बचेगा, और साइन किसका इफेक्ट होगा, माइनस का, क्योंकि माइनस बड़ा है। अब इसमें से ये जो आया है इसके अंदर से आपको सब्ट्रैक्ट करना है, और सब्ट्रैक्ट क्या करना है, ये वाला। तो आइए सब्ट्रैक्ट करते हैं, three x minus four y minus seven z. अब इसको सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्शन में साइन चेंज हो जाते हैं, तो देखो माइनस प्लस है, यहाँ माइनस हो जाएगा, माइनस का प्लस हो जाएगा, यहाँ भी माइनस है उसका प्लस हो जाएगा, तो माइनस थ्री और माइनस थ्री ये हो जाएगा माइनस का सिक्स एक्स, प्लस का सिक्स और प्लस का फोर दैट इज प्लस का टेन वाई, तो minus six x plus ten y, और ये आएगा देखो माइनस का नाइन जेड और प्लस का सेवन जेड, तो ये हो जाएगा माइनस का टू जेड। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हुआ, माइनस का सिक्स एक्स प्लस का टेन वाई माइनस का टू जेड, यानी कि बी वाला ऑप्शन नहीं, वन वाला ऑप्शन, क्योंकि यहाँ देखो माइनस नहीं है, बहुत स्लाइट सा मिस्टेक है, यहाँ माइनस नहीं है। तो ये छोटे छोटे डिफरेंसेस आपको चेक करते रहने कि कहाँ माइनस है कहाँ प्लस है। तो जो फर्स्ट है ए वाला ऑप्शन है वो इसका करेक्ट हो जाएगा। वेरी एलिमेंट्री क्वेश्चन, एक्स वाला एक्स में ऐड होगा या सब्ट्रैक्ट होगा, वाई वाला वाई में ऐड होगा या सब्ट्रैक्ट होगा, जेड वाला जेड में ऐड होगा या सब्ट्रैक्ट होगा। देखिए नेक्स्ट बात करते हैं हम, find the remainder when five x square minus four x plus three is divided by x minus two. देखो दो तरीके हो सकते हैं, एक तो आप पूरा डिवाइड लगा के चेक करें लास्ट में रिमाइंडर क्या आ रहा है। एक देखो रिमाइंडर थ्योरम हम पढ़ते हैं, एक हम रिमाइंडर थ्योरम पढ़ते हैं, और रिमाइंडर थ्योरम क्या कहती है, रिमाइंडर थ्योरम ये कहती है कि आपको x minus two से डिवाइड लगाना है इसमें और फिर रिमाइंडर फाइंड करना है। तो आप क्या करो, जो x minus two है उसको जीरो के इक्वल रखो, तो x की वैल्यू कितनी आएगी बेटा, इसको इस तरफ ट्रांसफर कर दोगे तो x की वैल्यू आ गई टू। ये जो x is equal to two है ये आप इस इक्वेशन में रख दो। तो हम रखते हैं, आइए, जहां जहां x था हमने टू रख दिया। तो देखो फाइव और टू का स्क्वायर हो जाएगा four, that means five into four minus four into two plus three, तो ये आएगा twenty minus eight plus three. तो जैसे इसको सॉल्व करेंगे आपका आंसर आ जाएगा fifteen. Option number B is correct. ठीक है, आपका आंसर क्या आ जाएगा फिफ्टीन। आपको बस इतना सा ध्यान रखना है कि रिमाइंडर थ्योरम क्या बोलता है कि जिससे डिवाइड करना है ना उसको जीरो के इक्वल रख दो, वहां से आपके पास में जो x की वैल्यू आएगी वो इस इक्वेशन के अंदर रख दो, और फिर जो आंसर आएगा वो क्या हो जाएगा, पर्टिकुलर उस क्वेश्चन का रिमाइंडर हो जाएगा। ठीक है, अगर आप इसको इस तरीके से लगा के देखना चाहो तो भी आप देख सकते हो। ठीक है, इससे आपका डिवीजन का क्वेश्चन भी एक सॉल्व हो जाएगा कि अगर डिवीजन आ जाए तो कैसे करना है। तो x minus two, तो देखो आपको बनाना है फाइव एक्स स्क्वायर, तो मुझे इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फाइव एक्स से। क्यों? क्योंकि x और x x square हो जाएंगे, तो यह आ गया फाइव एक्स स्क्वायर, यहां लगा माइनस का साइन, तो ये तो हो गया कैंसिल। नेक्स्ट देखिए फाइव एक्स का माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस का टेन एक्स आएगा, सीधी सी बात है। अब इसका क्या करेंगे हम, साइन चेंज करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा सिक्स एक्स प्लस का और प्लस में ये थ्री। अब देखो इसको सिक्स एक्स बनाना है तो किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सिक्स से, तो हमने यहाँ सिक्स से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया सिक्स एक्स और ये आ जाएगा इससे मल्टीप्लाई होकर माइनस का ट्वेल्व। साइन चेंज कीजिए, ये हो जाएगा माइनस का, ये हो जाएगा प्लस का, तो ये तो कैंसिल हो गया, प्लस का थ्री और प्लस का ट्वेल्व आ गया रिमाइंडर फिफ्टीन। अब देखो x को फिफ्टीन बनाने वाला कोई भी चीज नहीं होती है, क्योंकि ये तो क्या है वेरिएबल है और यहाँ तो वेरिएबल ही खत्म हो गया। तो रिमाइंडर कितना आ रहा है देखो, यहां से भी रिमाइंडर फिफ्टीन आ रहा है, ये हमने कंप्लीट डिवीजन किया है और ये हमने रिमाइंडर थ्योरम का यूज किया है। तो आपको यही यूज करना है। मैंने आपको डिवाइड कैसे करते हैं ये फिनोमिना एक बार और सिखाने के लिए ये पूरा का पूरा सॉल्यूशन करवाया है। तो यहाँ पे हमारे दो क्वेश्चन हो गए, एक हमने डिवीजन भी सीख लिया कि भाई डिवीजन कैसे करते हैं, ठीक है, बेसिक डिवीजन जो कैसे करते हैं, जो RIMC में कई बार पूछ लेता है, फैक्टराइजेशन में कई बार काम आता है, कई बार काम आता है।
Sorry, x minus one by x की वैल्यू थ्री है तो x की power four plus one by x की पावर फोर कितना होगा? ये क्वेश्चंस हमने बहुत आसानी से किए हैं, इसके लिए हमने ट्रिक्स भी निकाली हुई है। देखो x minus one by x ये कितना हो रहा है, थ्री हो रहा है। आपको क्या निकालना, x square plus one by x square. तो मैं क्या करता हूं, squaring both side, squaring both sides, तो ये हो जाएगा x minus one by x का होल स्क्वायर और यहां हो जाएगा थ्री का स्क्वायर। तो मैं ऐसा लिख सकता हूं, देखो a माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, x square plus b square, यही तो होता है a square plus b square minus two a b is equal to nine. भाई क्या हुआ, a square plus b square minus two a b, यही फॉर्मूला होता है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर अगर मैं लिखूं यहाँ पे तो वो होता है a square plus b square minus two a b. तो ए स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी माइनस का वन बाई एक्स का स्क्वायर, वो वन बाई एक्स स्क्वायर हो जाएगा और फिर माइनस का टू ए बी। अब देखना एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो नेक्स्ट स्टेप में मैं ऐसा लिख सकता हूं x square plus one by x square minus का टू, क्योंकि देखो एक्स से एक्स तो कैंसिल हो गया, बचा क्या, एक ये टू और एक ये वन, तो ये आ जाएगा माइनस का टू इज इक्वल्स टू में नाइन आ गया। अब देखो मुझे सिर्फ इसकी वैल्यू चाहिए एक बार के लिए, इसको इस तरफ ट्रांसफर कर दो तो ये आएगा x square plus one by x square की वैल्यू कितना, नाइन प्लस टू, तो x square plus one by x square की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ग्यारह, इलेवन। और इसका मैंने आपको एक शॉर्ट मेथड भी बताया था कि if x minus one by x is equals to a, then x square plus one by x square is equals to a square plus two. ये मैंने आपको पूरा का पूरा एक बताया भी था, एक इस पे शॉर्ट वीडियो अपलोडेड है, आई थिंक दो शॉर्ट वीडियो इसके ऊपर है, एक में वॉइस थी और एक में शायद सॉन्ग चल रहा था पीछे। ये मैंने आपको दोनों बार बताया, इसके ऊपर एग्जाम्पल भी करवाए हैं, तो ये आपको ध्यान में होगा तो आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अच्छे से कर पाएंगे। जिसने नहीं लिखा है वो अपनी कॉपी के टॉप पे जो मार्जिन लाइन होती है उसके ऊपर लिख लें, अच्छे से याद रहेगा उनको। अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट भी क्या है, अगर मैं इसी ट्रिक से करूं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन को तो मैं क्या लिखूंगा, देखो x square plus one by x square, ठीक है, इसकी वैल्यू है वन वन। अब क्या करो, दोबारा से स्क्वायर कर दो बोथ साइड में, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो ये आएगा x square plus one by x square का whole square is equals to eleven का स्क्वायर। X का स्क्वायर देखो अगेन इसमें क्या लगेगा, a plus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला, तो मैं ऐसा लिख सकता हूं x square का whole square plus one by x square का whole square plus two x square one by x square is equals to one twenty one. अब देखिएगा एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये कितना आएगा, देखो x का स्क्वायर और उसका स्क्वायर, तो पावर मल्टीप्लाई होगी तो टू इंटू टू फोर, यहाँ पे भी सेम हो जाएगा वन बाई एक्स की पावर फोर, और ये तो सब कैंसिल आउट हो गया, बचा सिर्फ टू और वन, तो आ गया प्लस का two is equals to one twenty one. मुझे सिर्फ इतने की वैल्यू चाहिए तो इसको इधर भेज दो, तो ये आ जाएगा x की power four one by x की power four is equals to one twenty one minus two, तो x की power four plus one by x की power four is equals to one one nine. ये इसका आंसर हो गया, प्यारा सा आंसर। इसकी भी एक शॉर्ट ट्रिक लिखवाई थी, दोबारा से लिख लो। If x plus one by x is equals to a, then x square plus one by x square is equals to a square plus two. ठीक है, ये आप लिख लीजिए, एक ट्रिक ये है, एक ट्रिक ये है, लिख सकते हैं। चलिए यहाँ पे माइनस आएगा आई थिंक, हाँ सही कह रहे हैं आप, माइनस आएगा। ठीक है, तो इसको आप अच्छे से नोट करें। अगर ये दोनों ट्रिक आपको आती तो आप सीधा इस स्टेप पे पहुंचते और यहां से डायरेक्ट इस स्टेप पे पहुंचते, आपका टाइम बच जाता, इतना आपको नहीं करना पड़ता। ये पूरा डिटेल्ड सॉल्यूशन है। अगर आपको दोनों ट्रिक्स आती तो आपके सिर्फ इतना सा काम होता, दो स्टेप में आंसर आता, इतना सारा आपको नहीं करना पड़ता। तो इसलिए ये ट्रिक्स याद रखिया कीजिए। और एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है सैनिक स्कूल के एंट्रेंस एग्जाम में, क्लास नाइन्थ का सेवन्थ फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन को जो एग्जाम हुआ था उसमें आ रखा है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, if a plus b plus c is equals to 5 and ab plus bc plus ca is equal to 10, then a cube plus b cube plus c cube minus 3abc. अब आपको यहाँ पे फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो सबसे पहले हम फॉर्मूला छापेंगे कि भैया a cube plus b cube plus c cube minus three A B C का फॉर्मूला क्या होता है। मैंने पिछली क्लास में आप सभी को फॉर्मूलेज लिखवाए थे और उम्मीद करता हूं आप सब प्यारे प्यारे बच्चों ने याद कर लिया होगा, और नहीं किया तो कोई बात नहीं, सिलेक्शन अगले साल करवा लेंगे, जरूरी थोड़ी इस साल ही हो सबका। भाई सभी लोग सेलेक्ट थोड़ी होंगे, कुछ लोग तो गाड़ा भी लगाएंगे, रेडी भी लगाएंगे, पानी पूरी कौन बेचेगा फिर। कुछ लोग मजबूरी में बेचते हैं, पर जो नहीं पढ़ते वो ऐसे बेचते हैं। पर तुम्हारे को जिसको मौका मिलता है नहीं पढ़ते हैं ना, वो पानी पूरी भी नहीं बेच सकते।
क्योंकि उनमें वो भी गट्स नहीं होते, क्योंकि काम करने की तो लत ही नहीं है, आदत ही नहीं है, पढ़ना ही नहीं है हमें। चलिए <clears throat> अब हम इसकी वैल्यू निकालते हैं। देखो एक चीज सुनिए, यहाँ पे हमें इसकी वैल्यू चाहिए, तो हमारे पास a plus B plus C की वैल्यू है, a square plus B square plus C square की वैल्यू हमारे पास में नहीं है, वो हम निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? देखो a square plus B square plus C square का फॉर्मूला अगर आपको आता हो तो आप निकाल सकते हैं, और वो कैसे आएगा? हर चीज रटने की नहीं होती है, हर चीज आप रट भी नहीं सकते। दिमाग लगाइए कि sir a plus B plus C का होल स्क्वायर होता है a square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. अब मैं क्या करता हूं सर, यहां से इसको तो रहने देता हूं A square plus B square plus C square, और यहां से ले लेता हूं टू कॉमन, तो यहां आएगा A B plus B C plus C A, और यहां पे आ ही रहा है A plus B plus C का होल स्क्वायर। अब देखिए सर, यहां पे हमारे पास इसकी भी वैल्यू है और इसकी भी वैल्यू है, तो इन दोनों में जैसे ही वैल्यू पुट करूंगा मेरे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी ना, और वो इसमें रिप्लेस कर दूंगा। चलिए करते हैं। तो ये आएगा फाइव का square is equals to A square plus B square plus C square plus two, इसकी वैल्यू कितनी है, टेन है। तो अगर मैं सॉल्व करूंगा तो ये ट्वेंटी फाइव और ये ट्वेंटी माइनस हो जाएगा, तो यहां से वैल्यू आएगी A square plus B square plus C square की कितनी, फाइव आ जाएगी। कोई समस्या नहीं है। ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी करेंगे तो A square plus B square plus C square की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव आ गई। अब वैल्यूज को पुट कर देते हैं। देखो A plus B plus C की वैल्यू फाइव है, ठीक है सर, कोई बात नहीं है। अब देखो A square plus B square plus C square की वैल्यू भी कितनी है, फाइव है। इसमें से एक बार के लिए माइनस कॉमन ले लो जरा, तो मैं ऐसा लिख दूं A B plus B C plus C A. किया क्या हमने, इन तीनों में से माइनस कॉमन ले लिया तो अंदर आ गया A B plus B C plus C A, और इसकी वैल्यू भगवान की दया से मुझे क्वेश्चन में दे रखी है, तो मैं लिख दूंगा फाइव, यहां आ जाएगा फाइव माइनस इसकी वैल्यू कितनी थी, टेन दे रखी है, तो ये आ जाएगा फाइव। यहां से देखो फाइव माइनस टेन क्या होता है, माइनस का फाइव होता है, तो ये आ जाएगा माइनस का twenty five. Option number A is correct. हाँ जी, साइन मल्टीप्लीकेशन यहाँ से देखो माइनस हमने कॉमन लिया ना सबसे, तो यह सब माइनस बाहर कॉमन आ गया, वापस ब्रैकेट खुलेगा तो सब क्या हो जाएँगे, वापस माइनस हो जाएँगे। तो a plus B plus C की वैल्यू मेरे पास थी ना टेन, इसलिए मैंने कॉमन ले लिया। फिर आया फाइव माइनस टेन, तो फाइव में से टेन गया तो कितना आता है, माइनस का फाइव, और फाइव और माइनस फाइव का मल्टीप्लीकेशन होता है माइनस का ट्वेंटी फाइव। अच्छा प्रश्न था ये, इसमें आपको आइडेंटिटीज का यूज करना था। अब आपको पता लग गया होगा कल मैंने आइडेंटिटीज को क्यों लिखवाया था और क्यों बोला था कि आप उनको लर्न करके आए, ठीक है, इसलिए बोला जाता है। कोई भी चीज आपको बोली जाती है तो उसके पीछे कोई ना कोई रीजन होता है। जो लोग फॉलो करेंगे ना कि भाई हाँ अंधा फॉलो नहीं करना है, जितना बोला है उतना करके आए, ठीक है, प्यार से, तो आप लोग आराम से एग्जाम को फोड़ सकते हैं। मैंने आपको बोला जितना ABHYAS SERIES में करवा रहा हूं उतना भी अगर आप ढंग से कर लेंगे तो बहुत ज्यादा है वो। अगर उतना आप दिमाग में बैठा लेते हैं और अपनी बुक्स और मॉक टेस्ट आप लगाते रहते हैं तो मोर देन इनफ कंटेंट है। अब देखिए a plus B plus B plus A is equal to two, then a cube minus B cube, यहां पे क्वेश्चन मार्क है, ठीक है, ए नहीं है, क्वेश्चन मार्क है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बनाना बहुत ही आसान सा है, थोड़ा सा ट्रिकी कह सकते हैं इसको, आप ट्रिकी वन कह सकते हैं, आप उलझ जाएँगे इस क्वेश्चन को करने में। देखो इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके होते हैं, आप लोग इसका आंसर बनाने लगेंगे लेकिन आपसे हो सकता है ना बने, ठीक है। कई लोग इसका कह रहे हैं ए बी सी डी, तो इसका आंसर आप लोगों के लिए बता दें कि इसका आंसर आएगा जीरो, ठीक है। कैसे आएगा देखो, ए प्लस ये है, इस तरीके का क्वेश्चन है, ठीक है। क्या करते हैं हम इसका एलसीएम लेते हैं तो आएगा एलसीएम ए बी। देखो बी से बी कैंसिल हो गया, ए की ए से मल्टीप्लाई होगी, फिर प्लस का साइन, ए से ए कैंसिल हो गया, फिर बी की बी से मल्टीप्लाई होगी, तो ये आ जाएगा A square plus B square upon A B is equals to two. इसको यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो आ जाएगा A square plus B square is equals to A B, और टू आगे पड़ा है टू ए बी, इसको एक बार के लिए इधर ले आओ तो ये आएगा A square plus B square minus का two A B is equals to zero. अच्छा ये फॉर्मूला कौन सा होता है? क्या ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर नहीं है बच्चों? है ना, ए माइनस बी का होल स्क्वायर ही है। अब देखो अगर किसी नंबर का स्क्वायर जीरो हो रहा है दैट मीन्स वो नंबर क्या है, जीरो। तो यानी कि मैं ऐसा लिख सकता हूं A minus B is equal to zero. तो ए की वैल्यू किसके इक्वल हो गई, बी के इक्वल होगी ना, ये बी उधर जाके प्लस का हो जाएगा, है ना। ए की वैल्यू किसके इक्वल हो गई, बी के इक्वल हो गई। तो यहाँ पे रख दो A cube minus B cube में ए की वैल्यू बी के इक्वल है, तो मैं ऐसा लिख दूँ भैया बी की जगह ए रख दूंगा तो कोई डिफेक्ट थोड़ी आएगा। ए क्यूब में से ए क्यूब चला गया, आंसर हो गया जीरो। एक तरीका तो ये है। एक तरीका और क्या है कि भैया ये a cube minus b cube है, इसका फॉर्मूला होता है a cube minus b cube का कल ही फॉर्मूला किया है a minus b, a square plus b square plus a b. अब देखो ये इस तरीके से हो जाएगा, ए माइनस बी की वैल्यू क्या है, जीरो है, और यहां भी क्या है, ए माइनस बी, यानी कि zero into a square plus b square plus a b, तो ओवरऑल ये भी जीरो आ गया। तो आप चाहे इस कॉन्सेप्ट से चले जाएं चाहे इस कॉन्सेप्ट चले जाएं, आंसर दोनों से सेम ही आएगा। ठीक है, कुछ लोग कहेंगे सर हम इस कॉन्सेप्ट से जाएं तो क्या होगा, इसीलिए पहले ही आपकी शुदा आपकी जो चिंताएं हो सकती है, शंकाएं हो सकती है, उनका निवारण कर दिया गया है। मोस्टली ये रिकॉर्डेड टाइम होता है, प्रीमियर होता है दस बजे ये वीडियो, तो मैं कोशिश यही रहती है कि जितना हो सके, जितने क्वेश्चन या जितने तरीके होते हैं, जितने प्रश्न विद्यार्थियों के मन में उठ सकते हैं, स्टूडेंट के मन में आ सकते हैं, राइज कर सकते हैं, उनको हम पहले ही लेके चलते हैं। <clears throat> सॉरी, अगर कोई नाइन्थ क्लास का बच्चा अच्छे से देख रहा है इस कंटेंट को तो उसको अच्छे से समझ में आ रहा होगा और वास्तव में वो पढ़ना चाहता है। ठीक है, बहुत ज्यादा ये नहीं है कि भाई वो इधर उधर भटके या फिर क्या कहें कि अपन उसको शो ऑफ करने वाले तरीके से ना पढ़े, अच्छे से तैयारी करना चाहे तो ABHYAS SERIES उसके लिए बहुत शानदार है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं 73 नंबर के अंदर, टॉपिक वही ALGEBRA, पांच अच्छे क्वेश्चन कर लिए हैं, आगे वाले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फैक्टराइजेस, अब देखो फैक्टराइज करना है, किसको करना है, three root three x cube minus eight को। अब देखो इसको ऐसे करना तो भारी पड़ जाएगा, थोड़ा सा दिमाग लगाइए। ये क्या है, three root three x cube minus eight, इसको किस रूप में देखते हैं आप, ये डिपेंड करता है आपका नजरिया क्या है। ठीक है, आप नजरिया बदलेंगे नजारे बदल जाएंगे। आप सीधा इसको देखेंगे और फिर इनको देखेंगे, हालत खराब हो जाएगी आपकी, बहुत से लोगों की हो जाएगी। लेकिन अगर आप थोड़ा सा नजरिया चेंज करेंगे कि यार ये रूट थ्री क्यों दे रखा है, आप थोड़ा सा खोलिए इसको, इस थ्री को मैं ऐसा लिख सकता हूं root three into root three, है ना, थ्री को ऐसा लिख सकते हैं, और एक रूट थ्री ये, और ये आ गया एक्स क्यूब, है ना, और इसको मैं लिख सकता हूं एट को टू का क्यूब, है ना। तो देखो root three root three root three और फिर एक्स क्यूब, तो मैं इसको ऐसा लिख दूं रूट थ्री एक्स का क्यूब, देखो रूट थ्री थ्री टाइम आ गया और एक्स क्यूब पड़ा है, और फिर माइनस का साइन लगा के मैं ऐसा लिख दूं टू का क्यूब। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि सर आपने या इस क्वेश्चन में ये तो a माइनस बी क्यूब का या a cube minus b cube का फॉर्म दे रखा है, छुपा के दे रखा है उसने, रूट थ्री एक्स का क्यूब माइनस टू का क्यूब दे रखा है एक्चुअल में तो उसने। अब समझ में आया इसको कैसे करना है?
एक्चुअल में उसने क्या पूछा है, जो बच्चा अच्छे से पढ़ रहा होगा ना उसको सीधा दिखेगा सर ये रूट थ्री दे रखा है, that means root three into root three हो जाएगा इस तरीके से, ये आ जाएगा रूट थ्री एक्स का क्यूब माइनस टू का क्यूब। और A cube minus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, अभी लिखा था, सबने याद भी कर लिया होगा, नहीं किया है तो आज प्लीज कर लीजिएगा। ये प्लस है, ठीक है। तो ए की वैल्यू कितनी है भैया, यहाँ से कंपेयर कर लीजिए, ए की वैल्यू क्या हो जाएगी रूट थ्री एक्स, बी की वैल्यू क्या हो गई टू, बस उस फॉर्मूले में रख दो, ए की जगह रख दो रूट थ्री एक्स तो आएगा रूट थ्री एक्स, बी की जगह रख दो माइन, टू तो माइनस टू, फिर आएगा रूट थ्री एक्स का होल स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस ए की जगह रूट थ्री था ना। अब क्या करो, इसको सॉल्व करते हैं हम, तो जैसे ही सॉल्व करेंगे ये आएगा root three x minus two, इसको करोगे तो आएगा देखो three x square, root three का स्क्वायर होता है थ्री और एक्स का स्क्वायर हो गया एक्स स्क्वायर, ये आ जाएगा प्लस में फोर और ये आ जाएगा टू रूट थ्री एक्स। तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर लिखूं तो ये आएगा root three x minus two, three x square plus two root three x plus four. ये जो आपका आंसर है स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर, देख लो कौन सा मैच कर रहा है, आई थिंक ये वाला मैच कर रहा है, सॉरी माइनस वाला करेगा तो ये वाला मैच कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शंस लगभग सेम है, प्लस माइनस का ध्यान रखना है आपको, ये वाला ब्रैकेट पूरा प्लस का है और बाहर वाले में एक माइनस है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ए वाला। अच्छा प्रश्न था ये, आइडेंटिटीज पे बेस्ड अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, अगर आपको आइडेंटिटीज आती है तो आपके लिए प्रश्न इजी है। हाँ जी सर कहिए, इधर वाला बताएँ, दूसरा स्टेप यहाँ तक समझ में आ गया। देखिए यहाँ क्या हुआ, A cube minus B cube का फॉर्मूला होता है A minus B A square plus B square plus A B. तो यहाँ से मैंने देखा कि रूट थ्री एक्स का स्क्वायर यहाँ पे ए क्यूब है ना, तो ए की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ से रूट थ्री एक्स, यहाँ है माइनस का बी क्यूब और यहाँ है माइनस का टू क्यूब, तो बी की वैल्यू आ गई क्या टू। अब इस आइडेंटिटी में जहाँ ए है वहाँ रख दो रूट थ्री एक्स, जहाँ बी है वहाँ रख दो टू। तो यहाँ रखा रूट थ्री एक्स माइनस का साइन लगाया, बी की जगह रख दिया टू। यहाँ रखा ए का स्क्वायर यानी रूट थ्री एक्स का स्क्वायर, फिर रखा बी का स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर, फिर रखा रूट थ्री एक्स और टू, क्योंकि ए बी है ना, ए की वैल्यू रूट थ्री एक्स और टू। अब देखो ये तो सेम का सेम चल रहा है, ए स्क्वायर यानी रूट थ्री एक्स का स्क्वायर, रूट थ्री का स्क्वायर होता है थ्री, एक्स का स्क्वायर होता है एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, इसका स्क्वायर होता है फोर, सबको पता है, और ये हो गया two into root three x, हो गया टू रूट थ्री एक्स। अब क्या होता है, स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है, देखो स्टैंडर्ड फॉर्म होती है A x square plus B x plus C, यानी कि जो पावर का ऑर्डर होता है वो क्या होता है, डिसेंडिंग ऑर्डर होता है, जिसकी पावर ज्यादा होती है वो पहले आता है। तो इस तरीके से हमने ऑर्डर को सेट कर दिया और उसके बाद ऑप्शन कौन सा बन गया, ए वाला बन गया। क्लियर हो गया होगा अब तक तो। चलिए बहुत शानदार बात।
The difference of a two digit number and the number obtained by reversing the digit is always a multiple of. तो यहाँ पे आप एग्जाम्पल लेके देख लो, यहाँ पे आप दो तीन एग्जाम्पल ले लो। क्या करो, आप दो एग्जाम्पल ले लो कि the difference of two digit number and the obtained by reversing. तो मैं पहला एग्जाम्पल लेता हूँ 45 का, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं हम सपोज 23 का, एक और ले लेते हैं हम, चलो यहाँ से एग्जाम्पल 37 का, एक और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं 94 का, ठीक है। ये चार एग्जाम्पल हमने लिए। अब इसको रिवर्स करो, रिवर्स करें, रिवर्स करने पे आता है 54, इसको रिवर्स करने पे आता है 32, इसको रिवर्स करने पे आता है 73 और इसको रिवर्स करने पे आता है 49। अब अगर आप इनका डिफरेंस निकालेंगे तो डिफरेंस निकालोगे तो यहाँ डिफरेंस आएगा 9 का, यहाँ डिफरेंस आएगा, देखो इररिस्पेक्टिव ऑफ साइन की बात कर रहे हैं, यहाँ पे डिफरेंस आएगा 9 का, यहाँ पे डिफरेंस आएगा प्यारे बच्चों 36 का, और यहाँ डिफरेंस आएगा कितना, 45 का। देखो ये सारे के सारे क्या है, मल्टीपल ऑफ 9। देखो ऑब्जेक्टिव में क्या होता है, एक फायदा ये होता है कि आपको बार-बार से क्या है कोई चीज को प्रूफ नहीं करना। अगर ये क्वेश्चन सब्जेक्टिव आता या RIMC के पेपर में आ जाता तो उनकी हालत खराब हो जाती बच्चों की, नहीं कर पाओगे। अगर मैं आप में से अच्छे अच्छे बच्चों को कह दूँ कि इसको प्रूफ करके बताओ कि मल्टीपल ऑफ 9 होते हैं, विदाउट एग्जाम्पल प्रूफ करना है, तो फिर आपको वो करना पड़ेगा nine Q minus plus one करके उस तरीके से जाना पड़ेगा, वो आप नहीं कर पाओगे। तो आपको इस तरीके से क्या लेने, तीन चार एग्जाम्पल लेने, उससे आपको पता चल गया मल्टीपल ऑफ 9 होंगे, तो बस ऑप्शन टिक कर दीजिए, बाकी 11 वगैरह से आपको लेना देना नहीं है। और ये बेसिक एलिमेंट्री क्वेश्चंस होते हैं, तो सिर्फ एग्जाम्पल ले लीजिए। अरे दूसरा कोई एग्जाम्पल ले लो, आपकी इच्छा हो वो एग्जाम्पल ले लो, ठीक है। सपोज आपको लेना है 19, तो 19 का उल्टा होता है 91, इसका डिफरेंस देखोगे आएगा 72, ये भी 9 से जाता है। कोई भी नंबर ले लो 2 डिजिट का, ठीक है। ऐसा मत करना तुम ले लो कि सर 99 उसका रिवर्स होता है 99, इनका डिफरेंस होता है 0। तो भैया एक चीज सुन लेना, 0 भी 9 का मल्टीपल ही होता है एक तरीके से, 9 कुछ भी कर दो 0 तो आएगा, 9 टू 0 0 ही होता है, तो वो मत लेना, बाकी सब ठीक चलेगा, ठीक है। चलिए एक और अच्छा सा प्रश्न है ये, ठीक है, इसमें दो आइडेंटिटीज के साथ में यूज हो रहा है, तो आप देखिएगा कौन सा इसके अंदर आंसर बनने वाला है। आसान है बहुत ही, देखिए कैसे, four M square minus A square plus two A B minus B square is equals to two M plus A minus B. अब क्या कुछ समझ में नहीं आ रहा है सर, क्या करेंगे हम, हम फोर एम स्क्वायर को रहने देंगे। देखो यहाँ से माइनस कॉमन लूं तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं A square minus two A B plus B square. Minus common लेने का मतलब है साइन चेंज कर दो, माइनस बाहर कॉमन आया तो सबके साइन चेंज कर दो, जो माइनस का है वो प्लस का हो जाएगा, प्लस का है वो माइनस का हो जाएगा, और फिर वापस ब्रैकेट खुलेगा तो सेम कंडीशन आ जाएगी। तो ये लिख दिया हमने।
और ये हो गया two m plus a minus b. चलिए बहुत शानदार। ये क्या होता है? ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है, इज इट करेक्ट? चलिए तो four m square minus a minus b का whole square upon two m plus a minus b. अब एक बात सुनना, इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, टू एम का होल स्क्वायर, फोर एम को ऐसा लिख सकते हैं टू एम का होल स्क्वायर। देखो फोर एम स्क्वायर है, ब्रैकेट खुलेगा टू का स्क्वायर फोर, एम का स्क्वायर एम स्क्वायर, तो ये हो जाएगा two m square minus a minus b का whole square upon two m plus a minus b. अब एक चीज ध्यान रखना, इस पूरे को आपको कंसिडर करना है ए का स्क्वायर और इस पूरे को आपको कंसिडर करना है बी का स्क्वायर, तो ये a square minus b square type का फॉर्मेट बन रहा है, ठीक है। इस जो पचाने वाली बात क्या है कि आपको कंसिडर करना है कि कैपिटल बी का स्क्वायर है ए माइनस बी का स्क्वायर, ऐसा इस पूरे ब्रैकेट को बी स्क्वायर कंसिडर करना है, तब जाके आप क्या कर पाएंगे, a square minus b square का फॉर्मूला यूज कर पाएंगे, और वो क्या होता है, a plus b a minus b, ठीक है। ये चीज पचाना थोड़ा सा मुश्किल होता है एलिमेंट्री स्टेज के ऊपर। क्या कि सर इस पूरे ब्रैकेट को बी कैसे मान लिया? भाई इस पूरे को ए मान लो ना, ए की वैल्यू आप मान लो टू एम और बी की वैल्यू मान लो आप ये वाली, तो ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर है। अब फॉर्मूला क्या लगेगा, ए प्लस बी, तो कुछ मत करो, ए इसको माना है ना तो टू एम, बी इसको माना है ना, प्लस कर दो बिना कोई दिक्कत के, ए माइनस बी को प्लस कर दिया, प्लस, ठीक है, ए प्लस बी और ए माइनस बी है, तो ये तो ए प्लस बी वाला ब्रैकेट हो गया। भाई ये पूरा ए था ना तो ए लिखा, ये पूरा बी था ना तो प्लस का साइन लगा के बी लिखा। फिर क्या करेंगे, फॉर्मूला क्या कहता है, a plus b bracket a minus b. अब माइनस की बारी आ गई, तो ये आएगा two m minus a minus b. कुछ भी नहीं किया, इस पूरे को बी माना था तो a plus b a minus b, ठीक है, समझ में आ गई बात, यहां तक समझ में आया क्या? बोलो हाँ कि ना। पीछे सबको आ गया? चलिए ऑनलाइन वालों बच्चों से आप ज्यादा होशियार हैं क्या? अरे हाँ तो बोल दिया करो, कम से कम कॉन्फिडेंस में तो रहा करो। Two m plus a minus b, जैसे ब्रैकेट खोल के साइन से कर दो, यहां ब्रैकेट खुलेगा तो ये माइनस का ए और प्लस का बी हो जाएगा, और नीचे क्या है, two m plus a minus b. अब आंखें बड़ी हो गई होगी, चमक आ गई होगी आंखों में कि सर ये दोनों सेम दिख रहे हैं।
काट दो, काटने में बड़ा तुम तेज रहते हो। तो कौन सा आंसर आएगा? Two m minus a plus b, ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, two m minus a plus b. तो ये आपका आंसर हो जाएगा। आज के प्रश्न बहुत अच्छे लग रहे होंगे, जिसने आइडेंटिटीज अच्छे से पढ़ रखी है और जिसने नहीं पढ़ रखी है उसके तो खैर हो सकता है थोड़ा सा ऊपर से भी जा रहे हो, और जो समझने की कोशिश कर रहा है तो समझ में भी आ रहे होंगे। मतलब ये है कि आज वाले में कटोरा सबका भरा हुआ है, जिसको आता है उसका भी भरा हुआ है, जिसको नहीं आता वो भी कुछ सीख रहा है, और जिसने पूरा यूं कर दिया है। कुछ लोग होते हैं ना कि बरसात आ रही है या पानी चल रहा है तो अगर कटोरे को यूं रखा हुआ है तो कुछ भरेगा, वो यूं रखा हुआ है तो भी कुछ भरेगा, यूं रखा हुआ तो भी कुछ ना कुछ भरेगा। कोई होते हैं कटोरे को उल्टा ही रख देते हैं कि हमें तो पढ़ना ही नहीं है, उनके क्या होगा, पानी ऊपर से निकल जाएगा। होते हैं कुछ लोग ऐसे कि नहीं पढ़ना, जिंदगी जितना मर्जी कह लो, घर वाले जितना मर्जी कह लो, टीचर जितना मर्जी कह लो, नहीं पढ़ना हमें तो, नहीं पढ़ेंगे हम, क्या कर लोगे, नहीं पढ़ेंगे ना। बच्चे होते छोटे होते मासूम होते, पता नहीं होता, नहीं पढ़ेंगे तो क्या होगा, भविष्य खराब हो जाएगा। और कुछ फिर वो यही आदतें लगती है और वो कॉलेज में भी वो नहीं पढ़ते हैं, और फिर जैसे ही उनका बेरोजगार की भीड़ में आगमन होता है तो फिर उनको पता लगता है कि हाँ पहले पढ़ लेते तो अच्छा रहता, क्योंकि बाद में वापस यही सब चीज़ें पढ़ने को मिलती है। टेंथ तक की जो मैथ्स है, एलिमेंट्री और एडवांस मैथ जो भी कहें आप उसको, टेंथ तक की मैथ्स जिसको अच्छे से आती है उसके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि गवर्नमेंट एग्जाम या कोई भी आगे आप एग्जाम दोगे कंपटीशन का, उसके अंदर टेंथ तक की मैथ्स, कहते हैं ना कि मैथ्स का नाम है मेरी आत्मा तुझे हमेशा सताएगी, ये जो कहते हैं ना कि मेरी आत्मा तुझे हमेशा सताएगी, तो वो क्यों कहते हैं? बड़ा कॉन्सेप्चुअल है ये, समझ रहे हो? ये जिसने भी नाम निकाला बड़ा कॉन्सेप्चुअल है। अगर आप इससे भागोगे तो इसकी आत्मा आपके पीछे पीछे भागती रहेगी, और जैसे ही आप जाओगे कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करने या कंपटीशन एग्जाम देने, तब सबसे पहला आएगा अर्थमेटिक, या फिर लिखा हुआ आएगा क्या, गणितीय और तार्किक क्षमताएं, ठीक है, मैथमेटिकल एंड अर्थमेटिक चीजें ऐसी कुछ लिखी हुई आएगी, और उसके अंदर आप पे देखोगे तो पूरा टेंथ तक की मैथ्स आएगी। आप एलडीसी का एग्जाम दे लो, कांस्टेबल का दे लो, कोई भी बड़े से लेकर छोटा कोई भी एग्जाम दे लो, टेंथ तक की मैथ्स तो आने वाली है। तो उस दिन देखोगे कि अरे यार इससे मैं भागा था, कब भागा था, टेंथ क्लास खत्म होते ही मैं इससे भागने लग गया था, और अब मैं ना पांच सात साल बाद कंपटीशन की लाइन में आया हूँ, दो साल ट्वेल्थ के और तीन साल ग्रेजुएशन के, फिर एक साल मस्ती करते हैं, फिर पता चलता है कि अच्छा हाँ नौकरी भी लगना है, नहीं तो शादी नहीं होगी, ठीक है। तो फिर क्या होगा, छह साल बाद याद आती है कि मैं छह साल पहले जिस चीज से भागा था ना, वो भी मेरे साथ ही पीछे पीछे भाग रही थी, पीछे घूम के देखा तो हाथ मिलाना पड़ गया। और उस टाइम क्या होता है, बहुत खराब हालत होती है। तो अभी से पढ़ने की आदत डालें, जो चीज़ नहीं आती है उसको स्ट्रॉन्ग करने की आदत डालें, अभी आप कर सकते हैं, बाद में मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बाद में प्रेशर्स होंगे कि नौकरी लगने का एक अलग प्रेशर होगा आपके ऊपर, वो प्रेशर हैंडल कर पाना हर किसी के बस की बात नहीं हो पाती है। और अभी मेंटल हेल्थ का भी इशू चल रहा है, तो इसको यहीं से इंप्रूव करते हुए चलें। ये क्या है, x cube minus two two five x, कुछ भी ना करें, देखो इसने खुद ने हिंट दे रखे हैं तुम्हें, अब इतने बेवकूफ हो क्या तुम? हिंट दे दिया, क्या दिया? देखो दोनों में से x कॉमन आ गया तो अंदर बचेगा x square minus two two five, ठीक है। अब ये तो क्या है, ऑप्शन ही अलग दे रखे हैं, क्या कर रखा है उन्होंने। चलो है ऑप्शन सही है। देखो ये क्या है, A square minus B square लिख सकता हूं मैं इसको, इसको ऐसे देखो। अब फिर याद आ रहा होगा सर ने स्क्वायर क्यूब याद करवाए थे, वो इसी दिन के लिए करवाए थे। बेवकूफ थोड़ी हैं, तुम्हारे स्क्वायर और क्यूब रूट्स मैंने यूट्यूब के ऊपर भी पूरी पूरी एक एक क्लास में बोर्ड पे लिखवाए, लिख के भी नहीं लाया, कुछ क्लासों में लिखवाए हैं। ऑफलाइन पे इतना जोर देता हूं, क्यों देता हूं? क्योंकि ऐसा जो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन वगैरह सही करने होते हैं उसमें काम आते हैं। आप जब कंपाउंड इंटरेस्ट को सॉल्व करते हैं उसमें काम आते हैं। आप जब परसेंटेज के सॉल्व करते हैं कि सर ट्वेल्व परसेंट और ट्वेल्व परसेंट का दो बार क्या हो जाए, इंक्रीमेंट हो जाए, तो क्या फर्क पड़ेगा, टोटल कितना इंक्रीमेंट होगा, ये सब जब आप करते हैं ना तब आपको पता लगता है कि सर हाँ ये इफेक्ट पड़ेगा, ये इस दिन के लिए करवाए जाते हैं। ठीक है, हम पागल नहीं है, कोई भी टीचर पागल नहीं होता जो कहता है ये सब चीजें। अब आपको वैल्यू पता लग रही होगी जिसने साथ साथ में याद कर लिए कि सर स्क्वायर इसलिए याद नहीं करवाए जाते कि सिर्फ स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट के चैप्टर में आएंगे, सिंप्लीफिकेशन में काम आते हैं, यहाँ काम आ रहे हैं अलजेब्रा में, ठीक है। फिर तुम कभी डिवाइड करोगे थोड़ा बहुत वहां भी काम आएंगे, तुम अगर कंपाउंड इंटरेस्ट करोगे वहां भी काम आएंगे, परसेंटेज डेप्रिसिएशन के क्वेश्चन करोगे वहां भी काम आएंगे, जेट सेट वी सेट जो भी लगता है, मतलब कहते हैं ना कि जीएसटी वगैरह लग रही है तो वहां पे भी क्वेश्चंस करोगे परसेंटेज के कुल मिला के वहां काम आएंगे, इसलिए करवाए जाते हैं। ये देखो A square minus B square का फॉर्म बन रहा है, ये जो फॉर्म बन रहा है ये A square minus B square का बन रहा है। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या आ जाएगा, x plus fifteen x minus fifteen, A plus B A minus B. तो कौन सा ऑप्शन मिल रहा है? देखो कुछ लोग कहेंगे सर ये वाला ऑप्शन नहीं है, आपने तो ये पहले लिख दिया और ये बाद में है, इसमें क्या है, ये पहले है ये बाद में है, ऑर्डर चेंज हो गया। तो उन गरीब लोगों से कहना है मेरा, ठीक है, गरीब इन द सेंस वैसे नहीं कह रहा कि मैं आप फाइनेंशियली गरीब हैं, कई लोग बुद्धि से भी गरीब हो सकते हैं बेचारे, कि भाई हम पहुंच गए हैं इस क्लास में लेकिन हम हैं बेचारे गरीब ही, कहां से, बुद्धि से या मैथमेटिक्स के क्षेत्र में हम गरीब हैं, ठीक है। तो सीधी सी बात है, इतनी बार बोला है कि मल्टीप्लीकेशन में आगे पीछे कर देने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। और क्यों नहीं पड़ता है? क्योंकि मल्टीप्लीकेशन और एडिशन एक प्रॉपर्टी फॉलो करते हैं, दैट इज कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। बच्चे बोल रहे हैं, ठीक है, जो बोल रहे हैं मन में सबको पता है, और जिसको गरीब बोला है वो समझ गया होगा किस विषय में बोला है, अपने आप समझ गए होंगे, और अब वो भूलेंगे नहीं इसको कि सर ने हमें गरीब बोला था इसके लिए अब हम इसको भूलेंगे नहीं, ठीक है। ये बोलना सिर्फ इसीलिए होता है ताकि आप इसको समझ के याद कर लें, क्योंकि कई बार क्या होता है जो अहम पे चोट होती है ना, आई मी माई सेल्फ पे चोट होती है ना, ईगो पे ले लेता है इंसान, तो उससे क्या होता है, नुकसान बहुत है ईगो के, लेकिन फायदा ये है कि चीजें आपको लगता है कि हाँ मैं कर सकता हूँ, ईगो पे आने के बाद अब तो करके दिखाना है, ये ईगो का होता है। ईगो का सिर्फ एक फायदा है, नुकसान बहुत सारे होंगे कि चीजें थोड़ी सी डुएबल लगने लगती है कि हाँ मैं चीजें कर सकता हूँ, ये डुएबल वाली जो आती है ना कि हाँ भाई मैं इस फेज से जा सकता हूं, मैं यहां से कर सकता हूं, ये ईगो आपका हेल्प करता है। बाकी जगह नुकसान कर सकता है, लेकिन सिलेक्शन प्रोसीजर में ईगो फायदा दे जाता है और कई बार नुकसान भी दे जाता है। पचास क्वेश्चन करने बैठ गए, मैथ के बाकी छोड़ दिए कि मैथ्स का सारे क्वेश्चन बना के आऊंगा, पता चला मैथ्स के सारे बन गए, बाकी पेपर छूट गया, तो आप बाहर वैसे ही हो गए। पचास क्वेश्चन मैथ के बना लिए, साइंस के छूट ही गए, तो आप वैसे ही बाहर हो गए। ओवरऑल आप चालीस चालीस भी बनाते तो भी आपका सिलेक्शन था, लेकिन आप पचास मैथ्स के चक्कर में साइंस वाले सारा ही छोड़ गए, तो इस कारण क्या हो गया, वो ईगो आपका गलत डायरेक्शन चला गया। तो डायरेक्शन एक ही रखनी है। If a square plus one by a square, answer बेटा यही वाला, ये लीजिए। If a square plus one by a square is equal to twenty seven, then a minus one by a, यहां पे ये ऐसा है, a minus one by a, a minus one by a ऐसा, ठीक है। इसकी वैल्यू आपको निकालनी है, ठीक है। आप कैसे निकालेंगे इसकी वैल्यू, क्या आने वाली है, देखो a minus one by a वाली चल रही है ये, इससे आपको यहां आना है। अगर मैं आपको कहूं कि a minus one by a है, उसकी वैल्यू कोई b है समथिंग, तो a square plus one by a square की वैल्यू कितनी होती है प्यारे बच्चों, बी स्क्वायर प्लस टू होती है। हमने अभी फॉर्मूले में पढ़ा था, अभी ट्रिक पढ़ा था, है ना, कि भाई a minus one by a is equal to b होता है, तो a square plus one by a square क्या होता है, बी स्क्वायर प्लस टू होता है। देखो अभी याद आ रहा होगा, दिखा देते हैं, टेंशन क्यों ले रहे हो। ये देखो ये रहा a minus one by a का स्क्वायर, तो यहाँ देखो ए स्क्वायर प्लस टू, वहां पे दूसरा a है तो मैंने यहाँ b ले लिया ताकि दोनों सेम ना लगे, ठीक है। तो चीजों को कनेक्ट करते हुए पढ़े, तो यहां से क्या आ गया, इसकी वैल्यू ये आ गई। अब यहाँ 27 है तो 27 को ऐसा लिख सकता हूं 25 बाई टू, इस तरीके से लिख सकता है। तो यहां से पता चलेगा a minus one by a का जो होल स्क्वायर है वो किसके इक्वल आ गया, 25 के। तो a minus one by a किसके इक्वल आ गया, रूट ट्वेंटी फाइव के। अब यहां से क्या बाहर आएगा, प्लस माइनस फाइव। ऐसा क्यों, क्योंकि प्लस फाइव का स्क्वायर भी क्या होता है 25 और माइनस फाइव का स्क्वायर भी क्या होता है 25। तो दोनों ही आंसर सही होंगे, डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। थोड़े से ऑप्शन ऊपर नीचे हो गए बट कोई बात नहीं, आपका ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हाईलाइट कर लेते हैं इसको और ABHYAS SERIES आपकी एक और फिनिश हो गई। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं फटाफट से और करते हैं इसको, ठीक है। अभी समय है आपके पास, साढ़े आठ बजे तक का है तो कर लेंगे, कोई समस्या नहीं, ठीक है। तो 74 पे चलते हैं, अच्छा रिदम बना हुआ है, कर लेते हैं क्योंकि एग्जाम्स बहुत पास में है और ढिलाई नहीं बरतना चाहिए, ठीक है सर। तो x प्लस वाई की वैल्यू 12 है और एक्स वाई की वैल्यू कितनी है, 27 है। आपको पूछा है x cube plus y cube की वैल्यू क्या हो जाएगी। तो देखो x cube plus y cube का फॉर्मूला आपको आना चाहिए। कल याद करने के लिए बोला था a cube plus b cube, तो उसकी जगह ये लिख लो ये है, ठीक है। अब हम वैल्यूज पुट करते हैं। तो देखो वैल्यूज में क्या होगा, हमारे पास में ये वैल्यू तो है और हमारे पास में ये वाली वैल्यू नहीं है, क्या करें? तो देखो कैसे करेंगे। हमने कल पढ़ा था कि सर अगर हम x प्लस वाई का होल स्क्वायर निकालें तो वो होगा 12 का स्क्वायर, है ना। तो यहां से मिलेगा x square plus y square plus two x y किसके इक्वल, किसके इक्वल, 144 के इक्वल, है ना। अब मैं थोड़ी सी चालाकी करता हूं, मैं इस पूरे की वैल्यू निकाल लेता हूं साथ में ही। कैसे निकालूंगा? देखो माइनस का एक्स वाई चाहिए, पहले टू एक्स वाई प्लस का है, तो मैं ऐसा लिख दूं तो कोई गड़बड़ हो जाएगी क्या? X square plus y square plus two x y minus three x y कर दिया इस तरफ, है ना, और उस तरफ भी क्या कर दो, माइनस थ्री एक्स वाई। ये चीज पता है ना कि एल एच एस और आर एच एस में अगर सेम ऑपरेशन लगाते हैं तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। मैंने यहां भी थ्री एक्स वाई माइनस किया, यहां भी थ्री एक्स वाई माइनस किया, क्लियर है ना, पता चल रहा है ना, अभी तक कोई ऊपर से तो नहीं जा रहा। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं, x square plus y square. देखो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो क्या आंसर आएगा, two x y minus three x y, यहां से आएगा माइनस का एक्स वाई, और यहां आ गया one four four minus three x y की वैल्यू मेरे पास है यहां से, तो यहां क्या लिख दिया मैंने, 27, तो आएगा one forty four minus eighty one, तो यहां से आएगा 63, ठीक है। तो यहां से x square plus y square minus x y की वैल्यू आ गई 63, और ये वैल्यू मेरे को मिल गई 63, और x प्लस वाई की वैल्यू मेरे पास पहले से है कितनी, 12, तो अब ये वैल्यू निकालनी है x square plus y square. तो अब देखना, एक दिमाग देखना यहाँ पे, आपको पूरा मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, बाय बाय जिसको जाना जाए। देखो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 और 3 को मल्टीप्लाई किया, यूनिट डिजिट आएगी 6, इसमें किसकी यूनिट डिजिट 6 है, एक इसकी नहीं है कैंसिल कर दो, इसकी नहीं है 6 कैंसिल कर दो। 63 को 12 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, मतलब 10 से तो ज्यादा ही है ना। 63 को 10 से मल्टीप्लाई कर दे तो कितना आता, 630, और ये तो 12 से मल्टीप्लाई हो रहा है, मतलब और आगे जाएगा, तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं हो सकता, ये तो 600 से ही कम है, तो बचेगा सिर्फ यही ऑप्शन। ये मल्टीप्लाई करने का थोड़ा सा मैंने बता दिया आपको, और वैसे नॉर्मल मल्टीप्लाई आप करोगे तो सीधा यही आएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, x plus one by x की वैल्यू 5 है, तो x square plus one by x square की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वही फॉर्मूला कि भैया x plus one by x की वैल्यू अगर a होती है तो x square plus one by x square की वैल्यू होगी ए स्क्वायर माइनस टू, तो यहाँ पे 5 का स्क्वायर करके माइनस टू कर दो, that is five square minus two, twenty five minus two, twenty three answer हो जाएगा। आरामदायक क्वेश्चन है, छोटे छोटे प्यारे प्यारे क्वेश्चन है। मैं नहीं चाहता था कि इनके लिए आपको वापस से क्या करें, रिदम बना हुआ तोड़ दें। नेक्स्ट देखें, <clears throat> A plus one A minus one A square plus one ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है। देखो, सिर्फ़ इतने को देखना आप। ये ऐसा नहीं लग रहा A plus B A minus B लग रहा है ना? तो मैं इसको ऐसे कर दूँ क्या? A plus one A minus one A square plus one तो यार इसको ऐसा लिख सकते हो ए प्लस वन और A minus B A plus B और ए माइनस बी का फॉर्म बन रहा है तो मैं इसको ऐसा लिख दूँ। ए का स्क्वायर माइनस वन का square A square plus one तो ये आ जाएगा A square minus one A square plus one लिख दिया, कोई समस्या नहीं। भाई क्या करते हैं? A plus B A minus B का फॉर्म रहता है हमेशा। A plus B A minus B का फॉर्म रहता है यहाँ पे, कोई समस्या नहीं है। तो उससे आ गया क्या? A square minus B square. Again देखो ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्म है तो अगेन ए फोर हो जाएगा और पावर हो जाएगी माइनस वन। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? ये वाला। ठीक है? इसमें क्या होगा? जो a plus B A minus B का फॉर्मूला है ना, वो टू टाइम्स काम में आएगा। ये जो a square minus B square वाला फॉर्मूला है, ये तीन बार काम में आएगा। ठीक है? A plus B और ए माइनस बी वाला जो फॉर्म है, जो फॉर्मूला है, वो कितने टाइम में काम में आने वाला है? टू टाइम्स काम में आने वाला है। फ़र्स्ट टाइम यहाँ आएगा, यहाँ से रिज़ल्ट आएगा ए स्क्वायर माइनस वन और ए स्क्वायर प्लस वन। फिर देखो, ये भी ए, ये भी ए, ये भी बी, ये भी बी, तो a minus B A plus B की फॉर्म दोबारा बनी, तो इस बार दोबारा काम में आएगा तो ए स्क्वायर यानी कि ए की स्क्वायर का स्क्वायर, तो ए की पावर हो जाएगी फोर और माइनस वन का तो वन की पावर कितनी भी कर लो वन ही रहता है। इतने समझदार तुम हो गए हो, नहीं तो करके देखते रहना, वन की पावर इनफाइनाइट करोगे तो भी क्या आएगा, वन ही आएगा यार। चलिए, find the numbers, find three whole numbers a b c such that a plus b plus c is equals to a into b into c. What is the value of a square plus b square plus c square? तो यहाँ पे आप क्या करें, a plus b plus c का होल स्क्वायर खोल लें एक बार के लिए। वो क्या होगा, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. ठीक है, अब वैल्यू रख दें यहाँ पे आप, <clears throat> इसको इस तरफ ले आए। A plus B plus C की वैल्यू क्या है, a cross B cross C, इसका होल स्क्वायर, और यहाँ आ जाएगा a square plus B square plus C square plus a two a b plus two b c plus two c a. तो यह आएगा a square B square C square is equals to a square plus B square plus C square. यहाँ पे टू कॉमन ले लो तो आ जाएगा A B plus B C plus C A. अब इसको इस तरफ ले आओ पूरा, तो आएगा a square B square C square minus two a b two b c C A is equals to A square plus B square plus C square. अब क्या करना है आपको, वैल्यूज को पुट कर देना है यहाँ पे। जैसे कि A B plus B C plus C A है, तो आप क्या कर सकते हैं, इस पूरे को या तो मल्टीप्लाई करके देख लो, नहीं तो पूरे में क्या कर दो, A B plus B C, इस पूरे की एक ए बी सी की मल्टीप्लाई कर दो या डिवाइड कर दो। उससे क्या करोगे, जैसे वैल्यूज रखोगे इनमें से एक आंसर आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फटाफट से देखेंगे। Three plus twenty three y minus eight y square is equal to कितना है, फटाफट से देख लेते हैं इस क्वेश्चन को। भैया यहाँ पे आपको मिडिल टर्म की स्प्लिटिंग करनी पड़ेगी, that is three plus twenty three y minus eight y square. अगर पिछला क्वेश्चन नहीं बने तो आप कमेंट कर सकते हैं, करवा दिया जाएगा आपको, ठीक है, कोई समस्या नहीं है। एक जो होमवर्क का क्वेश्चन है ये लिख लीजिए आप। यहां तक मैंने आपको सॉल्व करवा दिया, इसके आगे अगर आपको लगे या कोई दूसरा मेथड है तो हम उस पर भी बात कर लेंगे, कोई समस्या नहीं है। इसको आप सॉल्व करें। आज का होमवर्क आपका ये क्वेश्चन रहेगा। कल भी हमने शायद नाइनटीन या थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन होमवर्क में दिया था, उसकी बात कल साथ में कर लेंगे दोनों क्वेश्चंस की, ठीक है। उसमें क्या होता है, जो आमने सामने वाले एंगल होते हैं वो 180 डिग्री के होते हैं, जो आपका क्वाड्रिलेटरल सर्कुलर क्वाड्रिलेटरल होता है उसके अंदर, तो आप उस प्रॉपर्टी से कर सकते हैं उसको, इतना हिंट ले लीजिए। अब देखो इसको क्या करना है, हमें मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करना है कि माइनस करने पे कितना है, माइनस का, देखो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग में क्या होता है कि वापस ऐड करने पे तो 23 वाई आए, और जब हम उसको मल्टीप्लाई करें तो इन दोनों का मल्टीप्लाई थ्री इंटू एट यानी कि माइनस का ट्वेंटी फोर वाई स्क्वायर आए। तो भैया यहां से मुझे एक चीज मिली कि मैं ऐसा कर सकता हूं, three plus twenty four y minus y minus eight y square. देखो इन दोनों को जब आप ऐड करोगे तो आएगा आपके पास ट्वेंटी थ्री वाई, पहली कंडीशन सेटिस्फाई। इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा माइनस का ट्वेंटी फोर वाई स्क्वायर, क्योंकि देखो ट्वेंटी फोर वाई को वाई से करेंगे तो वाई स्क्वायर आ जाएगा, ट्वेंटी फोर वाई स्क्वायर, यहाँ प्लस का यहाँ माइनस का साइन है तो माइनस का ट्वेंटी फोर वाई स्क्वायर, और थ्री इंटू माइनस का एट वाई स्क्वायर करोगे तो ये भी आएगा माइनस का ट्वेंटी फोर वाई स्क्वायर। मतलब हमारी मिडिल टर्म स्प्लिटिंग सही है। अब कॉमन ले लेते हैं, यहां आएगा थ्री कॉमन तो आएगा वन प्लस एट वाई, यहां से माइनस का वाई कॉमन ले लो तो आ जाएगा वन प्लस एट वाई। अब देखो one plus eight y common आ गया दोनों में, तो यहां से बचेगा थ्री माइनस वाई। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो रहा है? One plus eight y three minus y, option number B is correct. तो यहाँ पे आपकी ABHYAS SERIES फिनिश होती है। आई थिंक हम 74 तक पहुंच चुके हैं, ठीक है। तो 75 वाली भी बनी हुई रेडी है, अगर आपको लगता है कि नहीं बनी हुई तो ये बनी हुई है, इसको हम कल करेंगे क्योंकि इसमें वर्ड प्रॉब्लम्स है। क्या है? वर्ड प्रॉब्लम्स, हमें इक्वेशंस बनानी पड़ेगी, उसके बाद में उसका फैक्टराइजेशन करेंगे हम, ठीक है। थोड़ा सा क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तरफ भी जा सकते हैं हम, तो समय ज्यादा लग जाएगा, इसीलिए मैंने वो क्वेश्चन भी बीच में छोड़ दिया क्योंकि समय उसमें भी लगेगा, तो वो आपको होमवर्क में दे दिया। थोड़ा सा वीडियोस लंबे हो रहे हैं, कोई बात नहीं, कंटेंट मिलता रहेगा आपको। 100 का वादा किया है, 100 का वादा मतलब 500 से 600 क्वेश्चन का वादा किया है, उससे ज्यादा ही करवाऊंगा, टेंशन मत लो आप। और आप जिस दिन पूरी कॉपी लेके बैठोगे ना, जिसने एक एक क्वेश्चन नोट किया है, बाद में TELEGRAM चैनल ज्वाइन करके वहां से पीडीएफ निकाल के सब कुछ किया हुआ है, वो पेपर दे के आएगा उस दिन याद कर लेना, चाहे सैनिक का दे के आए तो, तो याद कर ही लेना, सैनिक नवोदय और आरएमएस इन तीनों में तो याद कर लेना। भले जो ढंग से तैयारी कर रहा है, जो ABHYAS SERIES को देख रहा है, वो बात कर लेना भले अभी नहीं तो दो साल बाद में भी वीडियोज अवेलेबल रहेंगे ना, तब भी इतने ही हेल्पफुल रहेंगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट चेंज नहीं हो सकता, थोड़ा बहुत चेंज होगा। ABHYAS SERIES आज भी हेल्पफुल है, दो साल बाद भी रहेगी, पांच साल बाद की बात नहीं कर सकते, क्योंकि अगर मान लो कि चीजें चेंज हो गई, एग्जाम का पैटर्न चेंज हो गया तो अलग बात हो जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहें। ABHYAS SERIES नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ लेंगे क्या, हमारा ये जो चल रहा है ALGEBRA फिनिश करेंगे, उसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट क्या लेना है। आप भी बता सकते हैं कमेंट का। नेक्स्ट में हम सिर्फ एक ALGEBRA फिनिश करेंगे, एक ही एक ही लेंगे सेवेंटी फिफ्थ वाली, ठीक है। उसके बाद में आपके कमेंट्स ले लेंगे कि सर ये टॉपिक है, तो आप सोच लीजिए आज का दिन है आपके पास में और कल का दिन है, ठीक है। कल जब वो सेवेंटी फिफ्थ वाला वीडियो अपलोड होगा तब आप बता दीजिए कि नेक्स्ट किस टॉपिक के ऊपर चाहिए आपको, और कोई रिपीट मत करना, टॉपिक्स जो हो रखे हैं वो आप देख लीजिएगा, वीडियो तो मैंने बता भी रखा है कौन कौन से हो रखे हैं, नहीं तो टॉपिक इसके ऊपर लिखे हुए भी रहते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बहुत शानदार पढ़ते रहें और सिलेक्शन लेंगे हम इस बार। जय हिंद, जय भारत।